इन चार लाइनों में से बीच की जो दो लाइन्स हैं उनके बीच में हम स्मॉल लेटर एक्स बनाना सीखेंगे। तो एक्स बनाने के लिए लाइक बिफोर एक क्रॉस लाइन जो हम हर एक में कॉमन लेते हैं, मैं बता चुका हूँ। और उसके बाद इस तरह से राउंडनेस गोलाई में पार्ट, और इस पार्ट को देखें आप किस तरह से बनाना है, और यहाँ तक ला के हमें रुक जाना है। तो इस तरह और फिर ये इस तरह। तो इतना पार्ट कंप्लीट हो जाए तो फिर उसके बाद इसी रास्ते से ऊपर जाना है और इधर भी इसी तरह से गोल जिस तरह से हमने यहाँ पर किया था, तो इस तरह फिर ऊपर की तरफ ले जाने के बाद इसी तरह से गोलाई में पार्ट और यहाँ तक लाकर हमें रोक देना है। और इसके बाद एक काम हमें और करना है कि इस लाइन को थोड़ा सा लंबा यानी आगे की तरफ इस तरह से ले जाना है। इस लाइन को हमने यहाँ पहले लंबा ही बनाया है क्योंकि कोई वर्ड अगर पहले जोड़ना हो तो हमें इसका यूज़ करना है। इसी ढंग से अगर कोई वर्ड एक्स के बाद जोड़ना हो तो इस लाइन का यूज़ करेंगे। तो इस तरह से आप एक्स बनाएं, सबसे पहले इस तरह, फिर थोड़ा सा गोलाई, ये ऊपर और फिर ये ऊपर की तरफ। तो इस तरह से बहुत इजीली, बहुत आसानी के साथ हम वर्ड एक्स बना पाएंगे। एक्स बनाने के लिए एक चीज़ का ध्यान रखें कि आपको इसे इस तरह से क्रॉस ही बनाना होगा, यानी ये पार्ट और ये पार्ट हमें क्रॉस बनाना होगा। और वो इसलिए क्योंकि तमाम वर्ड्स क्रॉस होते हैं। बहुत लोग ऐसे हैं जो बना तो लेते हैं लेकिन क्रॉस नहीं बना पाते, एकदम सीधा बनाते, जो रॉन्ग होगा। तो इसलिए आप सही मेथड फॉलो करें। अब कैलीग्राफी निब से किस तरह से बनाएंगे इसे देखेंगे।
बीच की इन दो लाइंस के बीच में हम वर्ड एक्स बनाते हैं। तो एक्स बनाने के लिए सबसे पहले इस तरह से क्रॉस लाइन, क्रॉस लाइन बनाने के बाद हमें इसके ऊपर, निब के ऊपर थोड़ा सा प्रेशर डालना है और इस तरह से एक पार्ट बनाकर यहाँ पे बारीक एक पार्ट लाकर छोड़ देना है, इस तरह और इस तरह। तो उसके बाद एक पार्ट कुछ इस तरह से आएगा। इसके बाद यहाँ हमें थोड़ा सा प्रेशर डालना है और इससे को ऊपर की तरफ ले जाना है। इन दोनों पार्ट्स को जब हम मिलाते हैं तो वर्ड एक्स बनता है। तो किस तरह से इस पार्ट को बनाएंगे मिलाकर हम देखते हैं। तो एक क्रॉस लाइन, थोड़ा सा प्रेशर, फिर यहाँ पर बारीक, फिर उसके बाद ऊपर की तरफ इस तरह ले जाना है और ये हिस्सा हमें बारीक बना देना है। और बारीक बनाने के बाद हमें यहाँ से थोड़ा सा प्रेशर डालते हुए पार्ट लाना है और ऊपर की तरफ लेकर जाना। तो ये और ये हमें ऊपर और ये नीचे की तरफ बनाना होगा। यहाँ हमें कोई दूसरा वर्ड जोड़ना हो तो हम जोड़ सकते हैं, यहाँ कोई दूसरा वर्ड जोड़ना हो तो हम जोड़ सकते हैं। थोड़ा सा प्रेशर ऊपर की तरफ बारीक, यहाँ पे प्रेशर, ये इस तरह। तो इस तरह इस जगह और इस जगह, इन दो जगह हमें हल्का सा प्रेशर निब के ऊपर डालना होता है, जैसे जिससे ये पार्ट हमें मोटा दिखाई देता है, मोटा बनता है। तो इस तरह से एक सौ हम निब से बनाएंगे।